पंजाबी स्टाइल में राजमा की recipe बताने वाली हूँ। Hi, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं राजमा की recipe बताने वाली हूँ। आप लोग इसको आसानी से ही घर पे ही बना सकते हो। इसके लिए मैंने चार पाँच घंटे के लिए राजमा को सोक करने के लिए रख दिया था। अगर आप लोग जल्दी में हुए तो आप लोग इसको गर्म पानी में दो तीन घंटे सोक करेंगे तो भी चलेगा। आप लाल राजमा का भी यूज़ कर सकते हो। इसको अभी हम लोग कुक कर लेंगे। अभी मैं इसमें सोक किया हुआ राजमा का पानी नहीं डालूँगी। नए पानी से हम लोग एक इंच तक, एक डेढ़ इंच तक पानी डालकर इसको तीन चार विज़ल आने तक कुक कर लेंगे। अभी देखिए कुक हो गया है। अभी राजमा हम लोग दबाएँगे तो अच्छे से मैश होना चाहिए, तब तक हम लोग अभी मसाले को कुक कर लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के ऑनियन को कट कर लिया है। इसको अभी हम लोग अच्छे दो टेबलस्पून ऑयल डालकर इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आएगा तो राजमा में अच्छे से कलर भी आएगा और खाने में टेस्ट भी बहुत अच्छे से आता है। अभी फ्राई हो गया है, इसको अभी मैं निकाल लूँगी। ठंडा होने के बाद हम लोग अच्छे से इसको पेस्ट बना लेंगे। इसको अभी हम लोग पेस्ट बना लेंगे। बिना पानी डाले हुए ग्राइंड कर लीजिए। देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है। अभी उसी पैन में हम लोग चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे, एक टेबलस्पून जीरा, दो तेज़ पत्ते डाल देंगे और एक इंच दालचीनी डालेंगे। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे। यहाँ पे मसालों को अच्छे से फ्राई कर लीजिए। आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने चार टमाटो, मीडियम टमाटो को अच्छे से प्यूरी बना लिया है। इसको अभी हम लोग डालकर मिक्स कर लेंगे। इसमें अभी हम लोग मसाले ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून गरम मसाला, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। मैंने राजमा कुक करते समय भी इसमें नमक डाला था, इसलिए मैंने थोड़ा नमक का यूज़ किया है। अच्छे से मसाले में तेल छूटने तक कुक कर लेंगे। यहाँ पे अभी हम लोग ग्राइंड किया हुआ पेस्ट को भी डालकर मिक्स करके इसको हम लोग पाँच दस मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। मसालों को अच्छे से भुनना चाहिए, तभी राजमा में अच्छे से टेस्ट आता है। अगर आपका मसाला थोड़ा थिक हो रहा है तो आप लोग इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालकर इसको कुक कर लीजिए तेल छूटने तक। अभी हमारा मसाला रेडी हो गया है। इसमें अभी हम लोग कुक किया हुआ राजमा को डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर कर हम लोग इसका ढक्कन बंद करके इसको अच्छे से 20 मिनट के लिए तेज़ आंच पर इसको कुक करना चाहिए ताकि सब राजमा मसाला अच्छे से कुक हो जाए। अभी देखिए 20 मिनट के बाद हमारा राजमा अच्छे से कुक हो गया है। अभी भी थोड़ा पतला सा दिख रहा है। अभी इसको, अभी हम लोग 10 परसेंट या 20 परसेंट राजमा को अच्छे से चम्मच से इसको ऐसे मैश करते हुए कुक कर लेंगे तो अच्छे से राजमा गाढ़ा होगा और ग्रेवी ग्रेवी भी थिक होने लग जाएगा। इस तरह से आप लोग मैश कर लीजिए। देखिए मैंने मैश करने के बाद इस तरह से थोड़ा सा थिक हो गया है। आप इस तरह से कर लीजिए तो आपका राजमा अच्छे से टेस्टी बनेगा। इसमें एक टेबलस्पून कसूरी मेथी डाला है, थोड़ा सा कट किया हुआ हरा धनिया, इनको मिक्स कर लेंगे हम लोग। मिक्स करने के बाद इनको पाँच मिनट के लिए हम लोग कुक करेंगे। लास्ट में इसमें हम लोग थोड़ा सा गरम मसाला डालकर इसको अभी गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अभी हमारा राजमा रेडी है। इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही टेस्टी और आसानी से आप लोग इसको घर पर ही बना सकते हो। अगर आपका राजमा अच्छे से टेस्टी बनना चाहिए तो आप लोग कितना भी राजमा बना रहे हो तो आप लोग चार टमाटर यूज़ करेंगे तो तीन ऑनियन का यूज़ करके इसका recipe बनाइए। बहुत ही टेस्टी और इजी से आप लोग इस recipe को बना सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए आपको कैसा लगा। इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.